इतना पैसा महीने का तो छोड़ती ही होगी ये।
हाँ जी, हाँ दुकान लगे बैठे, इनके बस में नहीं है गाड़ी।
हाँ मतलब माइलेज में अच्छी है ये उनसे।
माइलेज में
ढाई महीने दो ढाई महीने में ऐसी कंडीशन थोड़ी ना हो सकती है। पेंटर थे आप तो भाई पेंटर यार, मतलब सैलरी सही है।
कमाई तो है पर परेशान बहुत है। हम्म
तो ट्रेलर में नौकरी चाहिए तो उनको कैसे मिलेगी? आप जाके अप्लाई करेगा तो उसको मिल सकता है। एड्रेस आपने बता दिया आपके हिसाब से।
मिल सकता। अगर परिवार को खुश देखना चाहते हैं ना अपन, बस।
ये ज़्यादातर ड्राइवर मना कर देते हैं, ऐसा क्यों? रात में उनको truck नहीं चलाना है, truck भी आरामदायक है, मतलब इंटरनेशनल truck है टाटा प्राइम। एक बात इसके बारे में बताऊँ, एक स्पेशल, काश आप हमारे होते लिखवा लिया हैं। Hello guys, welcome to my channel Faiz Drive. दो तीन वीडियोस के बाद मैं आपके सामने आया हूँ और सबसे पहले मैं बता दूँ, बहुत अच्छा review लेके आया हूँ आपके लिए। eicher का ट्रेलर खड़ा हुआ है साठ पचपन, बहुत कॉस्टली ये ट्रेलर आता है। और भाई इसकी खास बात बताऊँ कि ये पावरफुल के साथ साथ, पावरफुल तो बहुत अच्छा है ये, लेकिन इसका मेंटेनेंस बहुत हाई होता है। और वीडियोस नहीं आने के रीज़न भी बता देता हूँ आप लोगों को। मैं अपनी तरफ से तो डेली आ रहा हूँ वीडियोस ढूंढने, लेकिन डेली मिल नहीं पा रहे हैं, इसलिए गैप हो रहा है। ये नहीं कि मैं वीडियोस नहीं बना पा रहा हूँ इसलिए गैप हो रहा है, ये मैंने आपको हर चीज़ आपसे शेयर करता हूँ, इसलिए क्लियरली मैंने आपको ये चीज़ भी आ, बता दी भाई कि डेली वीडियोस नहीं आना। उसका रीज़न यही है कि मैं तो निकलता हूँ घर से, लेकिन पानी गिर गया तो किसी एक जगह खड़े रह गए, या फिर ये ये सब फंडे हो रहे हैं, तो रेगुलरिटी नहीं हो पा रही। मैं कोशिश पूरी कर रहा हूँ, जैसा कि मैं बोलता हूँ कोशिश पूरी करूँगा तो पूरी ही कर रहा हूँ। चलिए अब truck की बात करते हैं अपन। अब ये देखिए, ये है truck, इसकी है ये फ्रंट प्रोफाइल, जैसे कि मैंने आपको बताया था। यहाँ पे देखेंगे आप eicher की बैजिंग, और ये है प्रो साठ पचपन। स्पेसिफिकेशन जान लीजिए क्योंकि बड़ी अच्छी है। पचपन हज़ार के जी इसका पूरा ग्रॉस व्हीकल वेट आता है। बहुत ही अच्छा पावर स्टीयरिंग इसमें मिलता है। इसमें भाई ट्रैक्टर ट्रेलर बोलते हैं इसको, इस टाइप की जो ट्रेलर आता है इसको ट्रैक्टर ट्रेलर ट्रेलर कहते हैं। और इसमें सात हज़ार छः सौ अंठानवे, मतलब सात हज़ार सात सौ के आसपास सी सी का इंजन मान लीजिए, मतलब ज़बरदस्त सी सी है, मतलब बहुत ज़्यादा होता है। सात हज़ार सात सौ सी सी का इंजन ट्रेलर के हिसाब से अच्छा खासा है, वो मिलता है आपको। दो सौ साठ एच पी की हॉर्स पावर आपको मिल जाती है इसमें, और आपको मिल जाता है हज़ार एन एम का टॉर्क। नो स्पीड का गियर बॉक्स आ जाता है इसमें, सिक्स बाई फोर एक्सल ये truck है। और आपको एक चीज़ और बताऊँ, जैसे फीचर्स की अगर बात करें ना भाई, तो इसमें power steering, air brakes, A B S, seat belt, enhance driver comfort और सेफ्टी आपको बहुत अच्छी मिल जाती है इसमें। और बताऊँ आपको इसका जो कंपटीशन होता है ना, मतलब जैसे ये truck किससे कॉम्पीट करता है भाई, टाटा प्राइमा, मतलब इंटरनेशनल truck है टाटा प्राइमा, टाटा प्राइमा एल एक्स पचपन तीस डॉट एस छः बाई चार एक्सल, उससे कंपटीशन है इसका। और दूसरा है भारत बेंज पचपन अट्ठाईस टी बी एस सिक्स, इसके साथ इसका कंपटीशन है। अब मैं आपको इसके बारे में पूरा बता देता हूँ। सबसे पहले तो प्रोफाइल देखिए कैसी लग रही है। फ्रंट प्रोफाइल तो मैंने आपको दिखा दी, आ, कोई मॉडिफिकेशन नहीं है इसमें। आ, ये ट्रांसपोर्ट का truck है और यहाँ पे भाई ने ये बिल्कुल राजस्थान नंबर पे है, तो ये उस हिसाब से ऊँट वूट और दादाजी जो राज चला रहे हैं इसको, ये इस तरफ वाली इसकी प्रोफाइल है। और एक और ख़ास बात बताऊँ, जैसे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ दूनी अट्ठारह ये टायर ट्रेलर है। दो टायर इसके लिफ्ट हुए हुए हैं। एक चीज़ बताऊँ मैं, जो लिफ्ट वाले टायर है उसी में सिर्फ आप देखेंगे तो कमानी सेटअप जो है आपको ये उल्टा देखने को मिलेगा, बाकी सब जैसे नीचे की तरफ लगे हुए आते हैं वो हैं, क्योंकि लिफ्ट वाले टायर जब आर टी ओ आर टी ओ देखता है तभी नीचे करने में होता है, ज़्यादा लोड हो तभी नीचे होता है। ये इसका स्पेयर व्हील है, यहाँ से घोड़ा इसका टिक जाता है। ये पूरा इसका घोड़ा है, मतलब यहाँ पे ये ट्रेलर टिक जाता है, उसको घोड़ा बोल दिया मैंने, सॉरी। यहाँ पर देखेंगे ये कछुआ लगा हुआ है। डीजल टैंक की एक खास बात बताऊँ, तीन सौ पचहत्तर लीटर या चार सौ के आसपास ये वाला डीजल टैंक है, भाई ने एक्स्ट्रा लगा के रखा है। साढ़े पाँच सौ लीटर का डीजल टैंक चुंगी डाल के निकाल लेते हैं उसमें से। ये देखिए यहाँ से इसका लॉक होता है। और एक बात इसके बारे में बताऊँ एक स्पेशल कि ये एंटी थेफ्ट होता है, मतलब इसमें से कोई डीजल चोरी नहीं कर सकता। वो ऐसे चोरी नहीं कर सकता कि इसमें सेंसर्स लगे हुए थे, किसी ने पाइप डाला या अनशन तरीके से खोलने की कोशिश करी तो मैसेज आ जाएगा या बीप बजेगी, उस तरीके का सेंसर। और एग्जॉस्ट देखिए इसका कितना ह्यूज एग्जॉस्ट है, काफ़ी कॉस्टली, क्योंकि truck कॉस्टली पड़ता ही है। ये इसका एयर फिल्टर है, वहाँ पर देखेंगे आप कूलेंट वगैरह वाले सिस्टम दे रखे हैं। और इधर से मैं आपको दिखाऊँ, इधर से तो मैंने दिखा दिया, इस तरफ से इसकी प्रोफाइल दिखाऊँ मैं आपको। ये देखिए ये इसके एयर प्रेशर टैंक है, ये बैटरी लगी हुई है, ये इसका एड ब्लू डी ई एफ और ये कूलेंट वगैरह वाला सिस्टम है। इस तरफ से भी सेम एज it is है। और ये मैं आपको हमेशा बता देता हूँ कि ये जो लगे रहते हैं इसलिए लगे रहते हैं कि टायर साफ़ होते रहें। तो आप देखिए ऊपर से गंदा है, यहाँ से साफ़ है। तो ये तो मैंने बाहर की पूरी चीज़ें इसकी आपको बता दी। अब अंदर चलते हैं, जो छोटी मोटी बातचीत भाई से हो पाती मैं आपको बताऊँगा। काश आप हमारे होते, ऐसा क्या दर्द है भाई की ज़िंदगी में, काश आप हमारे होते लिखवा लिया है। बाकी तो कुछ ऐसा लिखा हुआ है नहीं। शेर शायरी, अरे ये नीचे शेर शायरी और देख लें, तेरा क्या होता काले गागरे वाली जब हम मर जाते दिल्ली में। यार ये क्या फंडा है यार, तेरा क्या होता काले का कि जब हम मर जाते दिल्ली, ये मुझे नहीं पता, अगर आप लोगों को पता है तो बता दीजिएगा मुझे क्या है मीनिंग वगैरह। चलिए अब अंदर चलते हैं, अंदर से भाई से बातचीत करेंगे और अंदर से truck दिखाता हूँ आपको। तो ये तो है इसकी ओपनिंग। हाँ हाँ हाँ, ये मैं चढ़ गया, ईजी है चढ़ना बहुत। ये इस तरीके से है और ये इस तरीके से, ये अंदर से कुछ ऐसा है। वैसे ये जो टाटा और इस दूसरे जो ट्रेलर आते हैं, भाई भाई क्या नाम है आपका?
अजय मेहरा
अजय मेहरा। अजय भाई, सॉरी मैं इंट्रोड्यूस कराना भूल गया था। भाई मैं बोल रहा था टाटा वगैरह के जो ट्रेलर आते हैं इतने बड़े, उनमें अंदर थोड़ी जगह इससे ज़्यादा होती है, है ना?
जी। इससे ज़्यादा होती है।
इसमें बस जगह के मामले में थोड़ा सा कम है, मतलब कंजेस्टेड टाइप लग रहा है बस। ये सेंसर गाड़ी है, मतलब सादा गाड़ी रहती है।
ये सेंसर गाड़ी है भैया जी, वो एक सादा गाड़ी रहती है, ये सेंसर गाड़ी है।
आपके हिसाब से कैसी है उन गाड़ियों से ये?
ये उन गाड़ियों से एवरेज में भी नंबर वन, चलने में नंबर वन, नो मेंटेनेंस।
अच्छा अच्छा, एवरेज क्या देती है ये?
ये निकाल दिया साढ़े तीन का एवरेज, वो निकाल दिया दो पचहत्तर का एवरेज।
ये तो अच्छी, हाँ दो पौने तीन का एवरेज आता है,
हम्म ये निकाल दिया साढ़े तीन का एवरेज माइलेज में।
मतलब माइलेज में अच्छी है ये उनसे, और पावर में दमदार है।
हम्म पावर में दमदार है।
मतलब गियर कितने आ जाते हैं इसमें?
इसमें दस गियर है, दस गियर,
भाई दस गियर आ जाते हैं। ये देखिए ये है इसका डैशबोर्ड।
ये दस गियर की गाड़ी है,
अच्छा, स्टीयरिंग वगैरह बिल्कुल पावर बेहतरीन चलता है।
पावर स्टीयरिंग है,
ये है पावर स्टीयरिंग इसका, इस टाइप का स्टीयरिंग आता है। ये पुराने हो गए होंगे कभी, मतलब अभी कितने पुराने हो गए?
एसी गाड़ी है। अभी ज़्यादा से दो महीनों में इन गाड़ियों को
नहीं आपको चलाते चलाते दो महीने होंगे, लेकिन
नहीं, मुझे तो मैं तो पहले से ड्राइवर कर रहा हूँ। पहले पुरानी गाड़ी चलाता था, अब नहीं चलाने लगे।
आप अच्छा आपका भी मतलब ये वैसे ट्रकों को कितना टाइम हो गया इनको?
इन्हें लिए हुए अभी दो दो ढाई महीना हुए ना, तो
हाँ, दो ढाई महीने, दो ढाई महीने में ऐसी कंडीशन थोड़ी ना हो सकती है इसकी। इसको शायद
कंडीशन सही है ना भैया। वो तो क्या धूला धपाड़ा सीमेंट पे चलती है ना।
अच्छा सीमेंट पे चलती है टोटल ये। आप कब से हो ड्राइवर फील्ड में अजय भाई?
मैं तीन साल हो गया मुझे।
क्या नाम बताया था आपने?
अजय मेहरा जी।
अजय भाई, तीन साल हो गए आपको। तो जैसे तीन साल पहले ड्राइवर फील्ड में कैसे आने का सोचा अजय भाई आपने?
मैं पहले घूमने के साथ आता था बड़े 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 भाई के साथ, ये भोपाल ही आता था मैं, जो घूमते घूमते ड्राइवर बन गया।
हाँ, तो मतलब शौक नहीं था ऐसा आपको?
शौक नहीं था, मैं खुद पेंटर हूँ
पेंटर थे आप, तो भाई पेंटर का काम तो अच्छा है और उसमें भी अच्छी कमाई है।
बस वही तो घूमते घूमते ड्राइवर बन गया, ड्राइवरी में आ गया फिर
तो घूमते घूमते ही आपने गाड़ी चलाना सीख लिया? ये ट्रेलर चलाना कितने टाइम में सीखा आपने?
जी। मेरे को तीन दिन में गाड़ी चलाना सिखा दिया मेरे भाई ने।
क्या बात कर रहे हो, ट्रेलर? <clears throat> क्योंकि इसमें पीछे की कटिंग बड़ी मुश्किल होती है, वो जो आड़ी टेढ़ी कटिंग होती है।
होती है ना, टाइम लगता है बस। क्या है, एक बार जैसे ये ट्रैक्टर की कटिंग है ना भैया, उल्टी कटिंग है इसकी, जैसे ट्रैक्टर चलाए ना आदमी, अब मैं पहले ट्रैक्टर चला लेता, अपन को इसलिए टाइम नहीं लगा
हाँ हाँ, अच्छा ट्रैक्टर। तो मतलब जैसे तीन साल हो गए आपको, आप पेंटर थे लेकिन यहाँ घूमने फिरने आए तो आपका दिल लग गया तो ड्राइवर बन गए हैं।
जी। ड्राइवर बन गया।
तो आप जब ड्राइवर बन ही गए हो तो बताइए कैसा लगा बन के, मतलब कैसी है ये, परेशानी भरी जिंदगी है या फिर मजे हैं या कमाई वाली है?
बहुत कमाई तो है पर परेशान बहुत है।
परेशानी बहुत है। क्या परेशानी होती है फिर भी अजय भाई आपके साथ?
घर बार छोड़ के पड़े रहते हैं और ये मतलब कोई ना नींद खाने का ना सोने का, ये कोई टाइम नहीं, ऐसा परेशानी। बाकी पैसा इस पर
पैसा है, क्या सैलरी वगैरह मिल जाती है आपको?
इस पर अठारह हज़ार रुपये तो स्टाफ तनख्वाह है, चार सौ रुपये खाने का है।
वाह यार, मतलब सैलरी सही है।
हम्म
तीन साल में ही आपकी अगर सैलरी इतनी अच्छी अट्ठारह हज़ार तो सैलरी मिल जाती है और चार सौ रुपये रोज़ खाने का मिल जाता है, तो उसमें से भी बचत हो जाती होगी।
खाने का मिल जाता है, उसमें से बचत हो जाए। मतलब ये जहाँ से जाते हैं हम गुजरात सीमेंट लेके, उधर से जिक्सम लाते हैं भोपाल का।
ये टोटल सीमेंट पे चलता है, गुजरात जाते हैं यहाँ से। हाँ, जिक्सम वो सीमेंट जिससे बनता है, अच्छा वो भोपाल लाते हो आप और यहाँ से सीमेंट गुजरात ले जाते हो।
हम्म हाँ वो हाँ और यहाँ से भोपाल से सरिया भरेगा हमारे कोटा राजस्थान का
तो ये बस ये दो ही जगह चलता है बस इधर। कोटा राजस्थान का क्या भरेगा?
सरिया।
अच्छा सरिया। ये भाड़े वाड़े का सब सेट देखते हैं कि वो भी आप लोग ट्रांसपोर्ट से चलता हुआ है truck?
शेर देखते हैं अपन नहीं देखते, ट्रांसपोर्ट चलता है हमारे सेठ जी के सौ से ऊपर गाड़ी है जी।
अच्छा, सौ से ऊपर गाड़ी है सेठ जी के। अच्छा, तो ये एक बात तो बताइए, जैसे आप गाड़ी चलाते थे उनके साथ जाते थे तो उनकी कंपनी में लग गए थे या फिर आप दूसरी कंपनी में आए हैं?
हम्म नहीं, दूसरी उनके छोटे भाई की कंपनी में चलाता है मेरा बड़े भाई, वो भी ड्राइवर है, टेलर चलाते हैं, इसलिए घूमना।
अच्छा, मतलब पहचान से ही लगी।
हम्म
अब जैसे एक भाई मेरे से कल ये पूछ रहे थे कि उनको ट्रेलर चलाना आता है लेकिन उनको ट्रेलर में नौकरी चाहिए, तो उनको कैसे मिलेगी आप बताइए ना।
हम्म टेलर लाइसेंस हो तो टेलर में कोई भी नौकरी देता है, टेलर चलाना आना चाहिए बस।
तो कोई भी कैसे देगा, कहाँ जाना पड़ेगा उसके लिए?
हाँ अपने राजस्थान में बहुत गाड़ी है जी,
राजस्थान में। अच्छा, नौकरी मिल जाती है ऐसे राजस्थान में?
और लाइसेंस चाहिए वहाँ तो बस।
अच्छा, तो कहाँ जाना पड़ेगा वहाँ पे, मतलब उसको?
कोटा राजस्थान में मोड़क, जहाँ मंगलम फैक्ट्री है सीमेंट की, वहाँ पे कम से कम मान लो आप तीस हज़ार से ऊपर गाड़ी है।
हाँ, तीस हजार से ऊपर गाड़ी है, क्या बात कर रहे हो?
हम्म
कोटम, एक बार और एड्रेस बताएंगे आप?
कोटा राजस्थान मोड़क स्टेशन, मोड़क जी, सीमेंट की फैक्ट्री बिरला उत्तम
मोड़क स्टेशन, मोड़क स्टेशन, वहाँ पे सीमेंट की फैक्ट्री है। फैक्ट्री फैक्ट्री का क्या नाम है? बिरला उत्तम। वहाँ पे मतलब इंसान जाके अप्लाई करेगा तो उसको मिल सकता है। एड्रेस आपने बता दिया।
मिल सकता है।
अरे वाह यार।
वहाँ फैक्ट्री के बहुत से ट्रांसपोर्टर है, गाड़ी की कमी नहीं है, ऐसा कोई ट्रांसपोर्ट नहीं है पचास से नीचे गाड़ी हो।
हाँ हाँ, अच्छा, कहाँ के रहने वाले हैं आप?
सर मैं भी मोटर स्टैंड का रहने वाला हूँ, अपने गांव में फैक्ट्री है, गाड़ी भी गांव की है,
राजस्थान? अच्छा अच्छा अच्छा, गाड़ी भी गाँव की, मतलब राजस्थान के ही रहने वाले हैं आप। अच्छा, तो ये बताइए R T O R T O की बॉर्डर वॉर्डर की परेशानी तो नहीं होती इन truck में, है ना?
इस पर नहीं होती है।
क्योंकि ये कम कोई भी छेड़ नहीं करता हो, क्योंकि जैसे कि आप अगर आप राजस्थान के रहते हैं तो राजस्थान का आर टी ओ थोड़ा ज़्यादा सख्त होता है परेशान करने के मामले में।
जो बड़ी कंपनी रहती है ना उस पर नहीं होती है। हम्म
जैसे दूसरे ट्रकों को तो काफ़ी परेशानी होती है, आपको इतनी परेशानी?
अपन को नहीं होती।
अच्छा, मतलब आपकी आपके हिसाब से बढ़िया है truck लाइन है आपके हिसाब से?
truck लाइन आपके हिसाब से। अगर परिवार को खुश देखना चाहते हैं ना अपन, तो अपन को परेशान होना ही पड़ेगा,
हाँ हाँ, ये बात तो बिल्कुल आपने सौ टक्का कह दी कि परिवार को खुश देखना है तो परेशान तो होना ही पड़ेगा।
अपन को परेशान होना ही।
लेकिन जैसे अगर मान लो अब आप जैसे इस लाइन में आ गए हो तो आप परमानेंट इस लाइन में ही रहोगे।
इसमें मैं वापस नहीं जाऊँ जी,
तो अभी शादीशुदा हैं आप? हैं? अरे तो आप ये चाहोगे कि अपने फैमिली में से अपने बच्चों बच्चों को भी truck लाइन में लाना चाहो ऐसा है?
नहीं नहीं, बस
वही मतलब ये ज़्यादातर ड्राइवर मना कर देते हैं, ऐसा क्यों?
हम देखते हैं ना अभी क्योंकि जो परेशानी अपन निकल रहे हैं ना उस परेशानी में नहीं निकलना चाहता। अब मेरा बड़े भाई ने मेरे को मना भी किया बहुत कि मत कर मत कर, फिर भी मैं करने लगा और पता चल गया।
हाँ अच्छा, और जब करने लगे तो पता चला आपको, क्योंकि यार ये तो है कि इसमें टफ ज़्यादा है ज़िंदगी थोड़ी।
अब अपन क्या शुरू में सोचते कि घूमने में मज़ा आता है, घूमते हैं तो गाड़ियों में बार बार जाते हैं, बार बार शहरों में घूमते हैं, इस वजह से मैं भी घूमने के हिसाब से निकला था यार, इसी लाइन में लगा।
हाँ <laughs> फिर इसी लाइन में लग गए। तो मतलब ये है कि मैंने ये मान के चलो अभी तक एक ड्राइवर ने भी मुझसे ऐसा नहीं बोला है कि हमारी परिवार में से भी हम किसी को लगाना चाहते हैं, वो यही बोलते हैं कि हम नहीं लगाना चाहते।
हम्म कोई नहीं नहीं लगा,
तो मतलब भारत में थोड़ा सा इस चीज़ में सुधार भी हो जाए, अगर ड्राइवरों के लिए फैसिलिटी अच्छी हो जाए।
फैसिलिटी हो जाती ना तो फिर कोई भी कोई अभी मान लो यहाँ पे कोई भी दादागिरी कर सकता है।
हाँ हाँ, जैसे बाहर के देशों में अगर अपन देखें ना भाई, तो वहाँ आर टी ओ की भी इतनी परेशानी नहीं होती और रोडों पर भी फैसिलिटी अच्छी है ड्राइवरों को।
हम्म
रात में उनको truck नहीं चलाना है, truck भी आरामदायक है, ए सी है, कंफर्ट है, सब कुछ है, खाने पीने की सुविधाएं अच्छी है।
जी जी
यहाँ पे इन सब चीज़ों की दिक्कत है, पुलिस आर टी ओ से लेके खाने पीने से लेके रुकने से लेके सब कुछ।
बस वही। अभी अपने ये बड़ी कंपनी नहीं होती ना तो यहाँ आई टी ओ यहाँ आके भी परेशान करता, पर ये अपनी कंपनी क्या थोड़ी बड़ी है
हाँ सही बात है, इसलिए परेशान नहीं करते। अजय भाई, फिर भी आपके हिसाब से अंदाज़न इस टाइप के जो ट्रेलर होता है जैसे आप चलाते हैं तो क्या महीने की कमाई छोड़ के दे देता होगा ये अंदाज़न?
जी। हम्म इसमें कम से कम चालीस से पैंतालीस हजार रुपये महीना पड़ जाता है भैया, और आदमी गच खाएगा ना तो भी।
हाँ नहीं, ड्राइवर की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, मालिक की।
मालिक तो बहुत कमाता है,
अच्छा, ड्राइवर मतलब इतना कमा सकता है इसमें चालीस पैंतालीस हज़ार, और मालिक के अंदाज़न क्या मतलब सब कुछ निकाल के क्या बचता होगा अंदाज़न? जैसे आप चला रहे हो तो कुछ तो आइडिया होगा आपको।
मालिक के बच जाता ना भैया। अब ये अपने ज़्यादा नहीं तो यहाँ का भाड़ा भी होगा अपने कम से कम पचास साठ हज़ार का, जो बीस हज़ार पच्चीस हज़ार का तेल खा जाएगी गाड़ी,
हाँ हाँ
दस एक हज़ार का टोल लग जाएंगे, फिर बीस पच्चीस हज़ार रुपये मालिक के बच जाते हैं एक तरफ में
हाँ, एक तरफ के एक ट्रिप के कितनी ट्रिप लग जाती है महीने में?
जी।
महीने में लगने में तो चार पांच ट्रिप लग जाती है। अब इनके तो लोकल लोकल दस ट्रिप लगती है भोपाल से मोड़ के। अपन जी अपन बाहर चलते ना, अपने तो क्या गुजरात जाना, फिर गुजरात वापस इधर आना, इधर से वापस अपने राजस्थान में जाना।
दस दस ट्रिप लग जाती है। हाँ हम्म हाँ, तो मतलब ये मान के चलो एक लाख तो गिरी हालत में ये छोड़ती ही छोड़ती होगी, इतना पैसा महीने का तो छोड़ती ही होगी ये,
हाँ जी हाँ, एक लाख तो नॉर्मल है, एक दो लाख रुपए तो
है ना? क्योंकि जब इतना बड़ा ट्रेलर चला रहे तो यही। तो मतलब ये बताइए इसका मेंटेनेंस के बारे में क्या ख्याल है आपका? मतलब टाटा और इसकी जैसी सर्विस होती है, सर्विस महंगी पड़ती है इसकी?
इसकी महंगी पड़ेगी।
<clears throat> Service महंगी पड़ती है। एक सर्विस कितने किलोमीटर पे होती होगी इसकी?
इसकी होती है भैया कम से कम पचास हज़ार का बाद।
पचास हज़ार के बाद सर्विस होती है। क्या खर्चा आ जाता होगा अजय भाई इस पर
इसमें अपन नहीं बोल सकते, ये तो सेठ लोग हैं,
सेठ लोग के? मतलब लेकिन मैंने सुना जाता ज़्यादातर ये जो बड़े ट्रेलर है eicher के, इनकी सर्विस टाटा भारत बेंज इनसे थोड़ी सी महंगी पड़ती है, है ना?
थोड़ी महंगी है,
और पार्ट्स कैसे आते हैं इसके? पार्ट्स भी महंगे आते हैं क्या?
पास भी महंगा था। सबसे महंगी गाड़ी ये है ना भैया eicher, जो ये अभी सेंसर में ऐसा निकला ना, ये सबसे महंगा है।
क्योंकि वो है ना eicher सबसे महंगी। हम्म अच्छा, sense
Bharat Benz, Bharat Benz, Tata, Leyland,
तो ज़्यादा सेंसर है तो फिर खराबी हो गई तो फिर उसमें दिक्कत भी बहुत आनी है।
कंपनी से आदमी आता है इसमें। ये छोटे मोटे मिस्त्री का नहीं है इसकी, ये जो लोकल मिस्त्री ने दुकान लगा बैठे हैं, इनके बस में नहीं है गाड़ी।
अच्छा हाँ। <laughs>
अगर इसका तार भी टूटा ना तो कंपनी से आएगा, लैपटॉप लगेगा।
अच्छा चलिए भाई, ये वाली जानकारी तो पूरी हो गई। बहुत बहुत धन्यवाद अजय भाई आपका। तो हमारा अजय भाई के साथ ये हमारा छोटा मोटा इंटरव्यू था गाइस। होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसमें truck की इन्फॉर्मेशन भी मैंने आपको बता दी, थोड़ी बहुत अजय भाई से बातचीत भी हो गई अच्छी खासी। होप करता हूँ गाइस वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, आपके भाई के चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि ऐसी अमेजिंग वीडियोस आपको रेगुलरली देखने को मिलते रहें। Thank you so much guys for watching the video.